जय माता दी दोस्तों, Apna Desh चैनल में आपका स्वागत है। दोस्तों, विधि विधान से जो हम माता की चौकी स्थापित करते हैं, 9 दिनों के बाद उसे हटाना होता है। तो सवाल ये आता है कि हमने पूजा के जो चावल है उनका क्या करना चाहिए, कलश का हमें क्या करना चाहिए, साथ ही जो नारियल हमने स्थापित किया था क्या उसे जो है प्रसाद के रूप में खा लेना चाहिए या फिर उसका कुछ और करना चाहिए। तो इन्हीं सवालों के जवाब आपको इस वीडियो में मिलेंगे। आप वीडियो पूरा देखें और इन्फॉर्मेशन अच्छी लगे तो कमेंट में जय माता दी जरूर से लिखें। दोस्तों, हम शुरू करेंगे माता के जो पूजा में हवन करते हैं। सबसे पहले हवन कुंड को हम हटाएंगे। हवन कुंड का जो सामान है, जो राख वगैरह है, उसे हमने एक पैकेट में डाल देना है। यानी जितनी भी चीज़ों को हमने विसर्जित करना है उन्हें आपने एक अलग पैकेट बना लेना है, उसमें डालते जाना है। तो जो जो चीज़ें हम हटाएंगे वो इस पैकेट में डालते हुए चले जाएंगे। और दोस्तों, इसे आपने जल में प्रवाहित नहीं करना है, इसे आपने एक गमले में प्रवाहित करना है। जो मिट्टी हमने प्लेट में नीचे डाली वो सब भी इसी के अंदर ऐड करते हुए रहनी। चौकी पे अगर कुछ फैला हुआ हो कुछ पूजा का सामान तो वो भी इसी पैकेट में हमने डाल देना है। उसके बाद एक प्लेट रखेंगे, क्योंकि जो भी कलश के साथ का जो सामान है उसे हमने इधर उधर या ज़मीन पे नहीं रखना है। और साथ ही जो चावल है पूजा के, उनके लिए एक प्लेट लगा लेनी है। यानी कि पूजा में जितनी भी प्लेट्स में जहाँ कहीं पे भी हमने चावल का इस्तेमाल किया है उन्हें आपने एक जगह एकत्रित कर लेना है। तो एक प्लेट में हम चावल जो है वो एकत्रित करेंगे और दूसरी प्लेट में हमने जो कलश का जो सामान है उसके लिए रखी है। तो जो भी प्लेट हमने जैसे 2 दिए लगाए हैं, उन दोनों दियों के नीचे चावल हैं उन्हें हमने एक जगह एकत्रित कर लेना है। और उसके बाद में जो प्रसाद हमने माँ को भोग लगाया था उसे जो ग्रहण करने के लिए हम साइड कर देंगे। और उसके बाद में जो पूजन सामग्री जो बच गई हो उसे आप यूज़ कर सकते हैं वापस, उसे आपने हटाने की ज़रूरत नहीं, उसे साइड कर दीजिए। और उसके बाद में आप कलश जो है जवारे की जो कुंडी है उसको प्रणाम करेंगे, कलश को प्रणाम करेंगे। उसके बाद ही कलश को छुएंगे। कलश को आपने वहाँ से हटाकर उस प्लेट में रख देना है। इसे आपने ज़मीन पर नहीं रखना है, इस चीज़ का ख्याल रखें आप, क्योंकि इसे हमने माता के स्वरूप के रूप में पूजा है। और उसके बाद में दोस्तों, इसके बीच में जो हमारा कलश है उसे हम निकालेंगे, बिल्कुल ख्याल से निकाल लेंगे हम बाहर। और इसके ऊपर के जो आम के पत्ते हैं उनको भी हमने पहले फेंकना नहीं है, उनका भी हमने एक बार इस्तेमाल करना है, तो उन्हें भी आपने साइड में अच्छे से रख लेना है। इसमें काफ़ी ज़्यादा पानी, तो हम क्या करेंगे, एक दूसरा बर्तन लेंगे और इसका जो पानी है कलश का वो दूसरे बर्तन में डाल देंगे, क्योंकि हमने ये पूरा सब जगह इसका छिड़काव करना है ताकि माँ का आशीर्वाद हमारे पूरे घर पर बना रहे।
और इस कलश को भी आपने फेंकना नहीं है, उसका भी मैं आपको आगे यूज़ बताऊंगी कि इस कलश का आपने क्या करना है। तो सबसे पहले हम दूसरे कलश में इसका पानी है वो निकाल लेते हैं और इसके अंदर हमने डाले थे सिक्के, कौड़ी, सुपारी, हल्दी, उन सब चीज़ों को हमने अलग निकाल देना है। इसमें जो कौड़ी, सुपारी, लौंग और सिक्के हैं उन्हें हमने साइड में रख देना है। हल्दी की गांठ को भी साथ में रख लेना है। आप चाहें तो इस हल्दी को थोड़ा सा पीस जो है पूजा में रख सकते हैं और बाकी का जो है चाहे तो उपटन के रूप में भी आप इसको इस्तेमाल कर सकते हैं, क्योंकि भीगने से ही हल्दी जो है कई बार स्मेल करने लगती है, ख़राब भी होने का चांस रहता है। तो उस दशा में आपने अलमारी में इसे नहीं रखना चाहिए। और फिर हम कुंडी में जो जवारों की कुंडी है उसमें से जवारे जो है वो आप निकाल लेंगे, बहुत आसानी से निकल आते हैं देखिए। और इनको भी जो है हमने जो विसर्जन का हमारा पैकेट है उसके अंदर हम इन जवारों को डाल देंगे। और दोस्तों इसे मैं आपको फिर बोल दूं, आप पानी में विसर्जित ना करें, नदी में ये सब प्रवाहित करने ना जाएं। अपने घर में एक गमला लीजिए, थोड़ी सी मिट्टी डालिए और ये जो विसर्जन का सामान जो हमने पैकेट में डाला वो सारा का सारा सामान आपने गमले में डालना है। और इस कुंडी को भी आपने इधर उधर नहीं करना है, इसको आपने पक्षियों को पानी पिलाने के लिए यूज़ करना है दोस्तों। और प्लेट में जो मिट्टी वगैरह जो भी है वो भी आपने विसर्जन के सामान में डाल देनी है। इस तरह से आप देखेंगे कि कोई भी चीज़ हमारी वेस्ट नहीं होगी, एक एक चीज़ को हम बिल्कुल सही तरीके से यूज़ करेंगे। अब उसके बाद में ये जो जल है इसको आम के पत्तों की मदद से हम पूरे घर में छिड़काव करेंगे दोस्तों। बस है कि बाथरूम की जो एरिया है उसे अवॉइड करें, बाकी मेन गेट से लेकर सारे रूम में जो है इस जल का आप छिड़काव कर दें। और जो नारियल है उस पर जो मोली वगैरह बंधी हुई है वो सब है, नीचे चावल अगर चिपक गए हों तो उन्हें भी आपने विसर्जन के सामान में डाल दें। नारियल के ऊपर जो पुष्प रखा है उसे आपने संभाल के रखें, इसे आपने अपने तिजोरी में रखना है दोस्तों। और नारियल के ऊपर की जो ये मोली है उसे आप हटा देंगे और एक फ्रेश मूली बांध करके आपने ये जो कलश है दोस्तों इसे बिल्कुल अच्छे से वॉश कर लेना है। थोड़ा सूखने के बाद में चावल से भर लेना है और उसके बाद में इस नारियल को इसके ऊपर रखना है और इस कलश को आपने या तो अपने मंदिर के नॉर्थ ईस्ट में या किचन में आपने रख देना है। और जो जवारे हमने माँ के चरणों में जो है अर्पित किए थे उन्हें आपने संभाल के रखना है, उन्हें किसी लाल कपड़े में बांधकर आपने तिजोरी में रखना है। माँ की चौकी को थोड़ा सा खिसकाना है और उसके बाद में उन्हें यथास्थान जहाँ पर वो विराजित रहती है मंदिर में वहाँ पर आपने स्थापित कर देना है। और उसके बाद में अब नंबर आता है हमारे अखंड दीपक का। तो अखंड दीपक में हमने नीचे में जो चावल बिछाए हैं तो हम क्या करेंगे, उन चावलों को निकाल लेंगे और उन्हें चावल के साथ में ऐड कर देंगे और बाती जो बची हुई बाती या कुछ भी है उसके अंदर वो सारा का सारा हम डाल देंगे विसर्जन के पैकेट में। तो इस तरह से हमारा अखंड दीपक भी हट गया। अब जो भी चीज़ें हमने यूज़ करी वो सारी हट गई और सुहाग पिटारी जो है वो हमने मंदिर में चढ़ा के आ जानी है। तो दोस्तों इसी तरीके से बहुत ही आसान तरीके से आपने माता की चौकी को हटाना है। कोई भी चीज़ आपने वेस्ट नहीं करनी है। चावल जो आपने पूजा किए हैं उन्हें पक्षियों को दे देने हैं और कलश जो है वो आपने मंदिर में या फिर किचन में चावल भर के स्थापित कर देना है। और ये विसर्जन का जो सामान आपका है उसे आपने किसी गमले में डाल देना है और फिर दोस्तों उसमें कोई ना कोई पौधा लगा देना है। और देखिएगा दोस्तों, इस विधि से आप चौकी हटाएंगे तो आपका माँ का आशीर्वाद आपके पूरे घर पर बना रहेगा, आपके घर में बरकत बनी रहेगी। माँ का आशीर्वाद आपको हर काम में दिखाई देगा, घर में बरकत के रूप में और बिजनेस में प्रॉफिट के रूप में। दोस्तों इन्फॉर्मेशन अच्छी लगी हो तो कमेंट में ज़रूर से लिखिएगा। जय माता दी।